मोहन सरकार का पहला बजट कल पेश किया गया बजट में कई बड़ी खोशनाएं की गई हैं जिसकी केबिनेट मंत्रियों ने सहारना करते हुए बजट को जनहितेशी बताया उर्जा मंत्री प्रद्यूमन सिंग का कहना है कि यह बजट सभी वर्गों के लिए है इस बजट को विपक्ष को सुनना था और अगर इसमें कोई कमी थी तो वो बतानी थी लेकिन कॉंग्रेस नकारात्मक्ता पैला कर सुर्खियों में रहना चाहती है केवल हंगामा खड़ा करना ही विपक्ष का काम है हित्मे हारवरु, सर्वारावर्ण नौजवान, महलाओं सबके लिए बजट है है इस बजट को पूरा सुनते सुन करके सजन में उसकारात्मक सोच के साथ जनता के हितों में चर्चा करते बयट में कोई कमी की दोस्जाओ देते मध्यप्रदेश में वहन सरकार अब क्रिश्न पद्गमन बनाने की तयारी कर रही है सरकार ने प्रस्ताव जारी किया है जिसमें श्रीक्रिश्न मध्यप्रदेश में जहां जहां गए थे महां श्रीक्रिश्न पद्गमन बनाया जाएगा इसको लेकर संस्कृती परियतन और संस्कृती विभाग के मंत्री धर्मेंद्र लोधी ने कहा कि जहां जहां भगवान शिक्रिष्ण की लीलाएं हुई है उनिस्थानों को विक्सित किया जाएगा महीं उज्जयन सियस्थ को लेकर कहा कि सरकार ने कुम्भ मेले के लिए 500 करोड की राशी बजट में स्विक्रत की है बजट में तो यह भी एक बड़ा कदम है जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट ने बजट की सहारना करते हुए कहा कि यह मद्यप्रदेश का एकिहासिक बजट है समाज के हर व्यक्ति और वर्ग को जोड़ने वाला बजट है समाज के हर वर्ग को जोड़ने वाला इध्यासिक बजट है वहीं पिच्रा वर्ग अल्प संक्यक कल्यान मंत्री क्रश्नगौर का कहना है कि इस बजट से आने वाले समय में बदला हुआ मद्यप्रदेश दिखाई देगा क्योंकि इस बजट में युवाओं की आस, महिलाओं का विश्वास, किसानों का विकास और गरीबों के बदलते जीवन का प्रयास किया गया है प्रस्तुत होने वाला बजट अपने आप में मद्यप्रदेश की इतिहास में इतिहासिक बजट है ये पहला ऐसा उसर है जब मद्यप्रदेश का सबसे बड़ा बजट प्रस्तुत हुआ है 3,65,067 करोड का ये बजट है मद्धिपर्देश के सर्वांगिन विकास और सर्व समावेशी इस बजट के लिए मान्य मुख्य मंत्री जी कोटी कोटी बधाई के पात रहें जिनोंने सही अर्थों में इस बजट के माध्यम से युवाओं की आस, महिलाओं का विश्वास, किसानों का सरवांगिन विकास और गरीबों के बदलते जीवन का प्रयास किया है आप देख रहे हैं दखल्यूल